Hello everyone, welcome to Carewell classes. आपका बहुत बहुत स्वागत है आज की एक और एमसीक्यू वीडियो में। सो, आज की जो वीडियो है वो हमारे अलग सब्जेक्ट पे होगी और सब्जेक्ट का नाम क्या है हमारे पास? pharmacology. pharmacology एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है फार्मा फील्ड का और आपको पता है कि अगर आपको कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम फार्मा में अगर क्रैक करना है तो आपको pharmacology बहुत अच्छे से पढ़नी पड़ेगी और अपने आप को अगर अच्छा फार्मासिस्ट बताना है तो आपको pharmacology अच्छे से आनी चाहिए। तो आज का हमारा क्या टॉपिक रहेगा? आज का हमारा टॉपिक रहेगा beta lactam antibiotics. Beta lactam antibiotics पे आपने रिसेंटली पढ़ी होगी, रिसेंटली आपने पढ़ा होगा और beta lactam antibiotics Carewell pharma पे आकाश सर ने अच्छी सी एक वीडियो बना के डाली हुई है। तो आप यहाँ पे आई बटन होगा, वहाँ पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे वीडियो को देखिए beta lactam antibiotics और इस एमसीक्यू को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला question, penicillin is obtained from. Penicillin किस से ऑब्टेन की जाती है, किससे मिलती है हमें Penicillin? हम सबको पता है Penicillin एक बहुत इंपॉर्टेंट antibiotic है, दुनिया की पहली antibiotic थी Penicillin. सो ऑप्शन है आपके फंगस, वायरस, एक्टिनोमाइसिस या बैक्टीरिया। वीडियो को पॉज कीजिए और फिर उसके बाद अपना आंसर दीजिए। तो आंसर है हमारे पास फंगस। क्यों है फंगस? चलिए थोड़ा सा Penicillin की हिस्ट्री को समझते हैं कि Penicillin कैसे इस दुनिया में आई थी। तो चलिए एक्सप्लेनेशन में ये आता है कि आप सबको पता है कि Penicillin का आविष्कार डॉक्टर अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, जो कि एक स्कॉटिश फिजिसिस्ट थे, जिन्होंने 1928 में Penicillin का आविष्कार किया था। इनकी कुछ हिस्ट्री इस तरीके से है कि वो अपनी लैब में, अपने एक हॉस्पिटल की लैब में कुछ माइक्रोब्स के बारे में पढ़ स्टडी कर रहे थे। उनमें एक उन्होंने कल्चर मीडिया बनाया हुआ था जिसमें स्टेफाइलोकोकस ऑरियस करके एक बैक्टीरिया था। तो उन्होंने उस बैक्टीरिया में देखा कि वहां पर हमारे पास किसकी प्रोडक्शन शुरू हो रही है, एक अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म की प्रोडक्शन शुरू हो चुकी है जो कि स्टेफाइलोकोकस ऑरियस की जो स्पीशीज है उसको मार रहा है। Means it is an bactericidal in nature. तो और उन्होंने फर्दर स्टडीज करी इसके बारे में और कंक्लूजन निकाला कि वो कोई और कोई नहीं Penicillin थी, Penicillin नोटैटम, जिसे हम Penicillin क्राइसोजेनम आज की डेट में जानते हैं। इस आविष्कार के लिए इन्हें नोबेल प्राइज भी मिला गया था और ये one of the most important inventions मानी जाती है पूरी मेडिकल इंडस्ट्री की, क्योंकि आपको पता है नाइन्टीज़ के टाइम पे, जब <clears throat> नाइन्टीज़ के टाइम पे बहुत सारी बीमारियां फैल रही थी, खासकर माइक्रोब्स के द्वारा, तो उसके दौरान Penicillin का आविष्कार किसी अमृत से कम नहीं था। सो, इस Penicillin की पूरी प्रोसेस के लिए 16 साल लग गए। 16 साल Penicillin की प्रोसेस के लिए लगे कि Penicillin को मार्केट में लाया जाए, लोगों के हित के लिए यूज़ किया जाए। 1964 में, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, 1964 में डोरोथी हॉटकिन को हमारे पास को नोबेल प्राइज मिला for determining the biochemical properties of various substances, जिसमें Penicillin भी इंक्लूडेड था। सो आई होप ये इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी यूनिक लगी होगी और आपको पसंद भी आई होगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following drugs is acid resistant semi synthetic penicillin. Acid resistant, ठीक है, एसिड से जो एसिड से खराब नहीं होती, एसिड रेजिस्टेंट। सो ऑप्शन है आपके सल्बैक्टम, टोजाबैक्टम, Penicillin वी या नन ऑफ these. Pause कीजिए और वीडियो में वापस आइए अपने आंसर के साथ। तो आंसर है Penicillin वी। क्यों है आंसर, चलिए एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। एक्सप्लेनेशन में बताया गया है कि बीटा लैक्टम्स जो होते हैं, देखिए beta lact beta lactam antibiotics bacteria की सेल वॉल को खराब करती है बाय इनहिबिटिंग द एंजाइम। आपको पता है, मैं नहीं बता सकता बिकॉज क्वेश्चंस आगे आने वाले हैं। सो, अब beta lactam antibiotics जो है वो फर्दर काफ़ी क्लासेस में डिवाइड है, जैसे काफ़ी टाइप्स की है, जैसे Penicillin हो गया, Cephalosporins हो गया, मोनोबैक्टम हो गया, कार्बापेनम्स एंड पेनिसिलिनेज इनहिबिटर। इन सब में एक कॉमन चीज है जो कि है beta lactum ring. कौन सी ring? Beta lactam ring, B L R हम इसे शॉर्ट फॉर्म में बोल सकते हैं। जो beta lactum ring है वो सब में कॉमन है, लेकिन इनकी जो आइडेंटिफिकेशन है वो किस पे होती है, on the basis of the second ring, जो सेकंड रिंग उनके पास है, ठीक है। तो Penicillin जी जो कि बेंजाइल Penicillin है उसे हम I am root से देते हैं। अब क्या जरूरत पड़ी एसिड रेजिस्टेंट Penicillin को बनाने की? जरूरत ये थी कि जो हमारे पास Penicillin थी उसका शॉर्ट ड्यूरेशन ऑफ एक्शन था, ओरली लेते थे तो वो एच सी एल उसे डिग्रेड कर देता था, एक्शन उसका टाइम से होता नहीं था, जब तक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को मारना है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म बन जाते थे। तो उसके लिए स्पेसिफिकेशंस बनाई गई, नई नई ड्रग्स की डिस्कवरी होती गई, तो और उससे हमारे पास एसिड रेजिस्टेंट Penicillin आई। जो Penicillin जी है उसके जो नई Penicillin है वो Penicillin जी से कैसे डिफर करती थी? जो नई Penicillin है हमारे पास वो एक तो जो ड्रग की पुअर ओरल बायोअवेलेबिलिटी है, ड्रग की एफिकेसी है उसको ठीक करती है, जो रेजिस्टेंस आता था पेनिसिलिनेज एंजाइम की वजह से जो रेजिस्टेंस आता था उसको ओवरकम करती है, और जो एडवर्स रिएक्शन थे, Penicillin का एक बहुत इंपॉर्टेंट एडवर्स रिएक्शन है जो कि है हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन, जिसके लिए स्क्रैच टेस्ट भी किया जाता है। उस सारे एडवर्स रिएक्शंस को घटाया गया था through this newly formed semi synthetic penicillin. और एक अब आपके पास नई चीज़ आने वाली है, आपने pharmacology पढ़नी है स्पेशली GPAT के लिए अगर आपने पढ़नी है तो इतनी ड्रग्स को याद कैसे करेंगे? सबसे पहला क्वेश्चन होता है सबके दिमाग में कि क्या करे कि इतनी सारी ड्रग्स याद रहे, तो उसका सिंपल आंसर है ट्रिक से याद करें। जैसे कि अगर आप सब प्लस टू में आपके टीचर्स ने बताया ही होगा, ये बहुत कॉमन चीज़ है प्लस टू की, हेलोजेंस। हेलोजेंस को याद करने के लिए जब हमें ग्रुप और पीरियड्स के लिए बताते थे कि ग्रुप में ये ये एलिमेंट्स है, पीरियड्स में ये ये एलिमेंट्स है, तो हम ग्रुप 17 की बात करें तो हमारे पास थे हेलोजेंस जिसके शॉर्ट फॉर्म थी फिर, कल, बाहर, I anti means fluorine, chlorine, bromine, iodine and antimony. इससे हमें जल्दी से याद हो जाता था कि हमारे ग्रुप 17 में ये एलिमेंट्स है। वैसे ही हमें ड्रग्स याद करनी है, ट्रिक्स बना बना के याद करनी है जो कि ट्रिक्स आपको याद हो सके और ट्रिक्स हम देंगे। जैसे कि ध्यान से देखिएगा स्क्रीन पर, कहीं मत जाइए, देखिए ये हमारे पास ट्रिक डिफरेंट टाइप की Penicillin को याद करने के लिए, जैसे एसिड रेजिस्टेंट, पेनिसिलिनेज रेजिस्टेंट और एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम। तीन ही इंपॉर्टेंट चीजें थी हमारे पास और तीनों ही कवर हो चुकी है। एसिड रेजिस्टेंट में हमारे पास आता है Penicillin वी, जो कि आंसर था हमारे इस क्वेश्चन का। Penicillin वी मतलब phenoxy methyl penicillin, oxacillin, dicloxacillin, cloxacillin, ampicillin, ये सारी हमारी ड्रग्स है जो एसिड रेजिस्टेंट है। और इसका ट्रिक है याद करने के लिए डॉक वर्मा या वी ए, डॉक्टर वर्मा से आप याद कर सकते हो या डॉक वी ए। किस तरीके से? D for dicloxacillin, O for oxacillin, C for cloxacillin, V for penicillin V and A for ampicillin. Similarly हमारे पेनिसिलिनेज रेजिस्टेंट एंजाइम्स पे, रेजिस्टेंट ड्रग्स पे cloxacillin, oxacillin, dicloxacillin, methicillin, nafcillin, code main या कॉल ऑफ ड्यूटी मैन, आप इससे याद कर सकते हो कोड मैन या call of duty man, C O D man. C से क्लॉक्सासिलिन, ओ से ऑक्सासिलिन, डी से डिक्लॉक्सासिलिन, मी से मेथिसिलिन, एन से नेफिसिलिन। और एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम में हमारे पास तीन आती है, amino penicillin, carboxy penicillin and ureidopenicillin. इसकी एक ट्रिक थोड़ी सी स्पेशल है, सो वो ट्रिक को आगे एक अच्छा सा क्वेश्चन आएगा उसमें बताया जाएगा। सो इस क्वेश्चन का आंसर था penicillin V. So I hope ये ट्रिक भी अच्छी लगी होगी आपको और आपको ये समझ भी आया होगा कि कितना इंपॉर्टेंट है ट्रिक से चीज़ों को लर्न करना। अगर पसंद आया तो लाइक भी कर देना यार साथ साथ, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेचुरल Penicillin इज। अब इसमें क्या है, हमें ऑप्शंस देखने पड़ेंगे। ऑप्शंस है लीवोरोटेटरी, डेक्स्ट्रोरोटेटरी, आइसोमर या नन ऑफ दीज। तो नेचुरल Penicillin क्या है, पॉज कीजिए, आंसर दीजिए। तो नेचुरल Penicillin है डेक्स्ट्रोरोटेटरी। अब हमें यह समझना है कि लीवो और डेक्स्ट्रोरोटेटरी में क्या फर्क है। जैसे हमने यहाँ पे एग्जांपल दिया एल एलानिन और डी एलानिन का। जो हमारे पास लीवोरोटेटरी कंपाउंड्स है, जब उन पे कोई भी पेन प्लेन पोलराइज्ड लाइट पड़ती है तो वो मूवमेंट किस तरफ करते हैं, उनकी जो मूवमेंट होती है वो टुवर्ड्स लेफ्ट साइड होती है। और अगर हम बात करें डेक्स्ट्रोरोटेटरी की और उनकी मूवमेंट किस साइड होती है, उनकी movement towards the right side होती है। ये हमेशा याद रखना है, लीवो एंड डेक्स्ट्रोरोटेटरी। तो हमारी Penicillin क्या है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। आई होप ये क्वेश्चन आपको ईजी लगा होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, Beta lactam antibiotics inhibit which enzyme. कौन सी एंजाइम को beta lactam antibiotics इनहिबिट करते हैं? तो ऑप्शंस है एनालिन लाइगेज, ट्रांसपेप्टाइडेज, ट्रांसग्लाइकोसाइलेज और enol pyruvate transferase. So answer है ट्रांसपेप्टाइडेज। क्यों है ट्रांसपेप्टाइडेज, चलिए देखते हैं। ये हमारे पास bacterial cell wall synthesis and drugs UDPG UDPM में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि आकाश सर ने इस पर बहुत डिटेल वीडियो बनाई हुई है, आप जाके वो वीडियो देखना, आपको बहुत अच्छी लगेगी। यहाँ पे हम क्विक रिवीजन दे रहे हैं। यूडीपीजी यूडीपीएन में कन्वर्ट हो रहा है, एल एलानिल डी एलानिन में कन्वर्ट हो रहा है with the help of these enzymes. और इसकी जो पेंटापेप्टाइड चेन बनी है वो यूडीपीएम के साथ आकर एक पेंटापेप्टाइड लंबी सी चेन बनाएगी, फिर बीएपी की मदद से, बीएपी की मदद से जो ये हमारे पास मेन चेन बनी, ये मेन चेन अब हमारे साइटोप्लाज्म के बाहर आ जाएगी। बाहर आते ही ये चेन की इलोंगेशन होगी एंड चेन की क्रॉस लिंकिंग होगी। अब हर एक जगह पे एक ड्रग काम कर रही है, जैसे इनॉल पायरुवेट ट्रांसफरेज को रोकना है तो फॉस्फोमाइसिन काम करेगी, एलानिन लाइगेस एलानिन रेसमेस को रोकना है तो साइक्लोसेरिन काम करेगी। अगर बीएपी को रोकता है बैक तो हमारे पास बैसिट्रेशन ड्रग है वो काम करेगी। अगर हमें चेन की इलोंगेशन को रोकना है तो वेनकोमाइसिन यूज की जाएगी। अगर हमें ट्रांसपेप्टाइडेज को रोकना है जिसमें कि क्रॉस लिंकिंग की बात हो रही है तो हम बीटा लैक्टम्स यूज करेंगे, बीटा लैक्टम्स, Penicillin, Cephalosporins वगैरह, ठीक है। सो आई होप ये क्वेश्चन आसान लगा होगा आपको। अगर आप पिछला पढ़ के आए हो, वो वीडियो देख के आए हो तो ये क्वेश्चन तो आसानी से निकल रहे होंगे। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास other ring present in cephalosporins. जैसे मैंने पहले क्वेश्चन में बताया था, प्रीवियस क्वेश्चन में, हमारी जो ड्रग्स beta lactam antibiotics है वहां पे मेजर रिंग है beta lactum ring और एक है दूसरी रिंग लगी होगी उसके साथ कोई भी हेटेरोसाइक्लिक रिंग। तो हमें बताना है कि Cephalosporins में दूसरी हेटेरोसाइक्लिक रिंग कौन सी है। तो ऑप्शन है थायाजोलिडिन, पायरोलिडिन, डाईहाइड्रोथायाजिन या ऑक्साजोलिडिन। सो पॉज कीजिए और आंसर दीजिए। तो आंसर है इसका डाईहाइड्रोथायाजिन। क्यों है, चलिए स्ट्रक्चर्स को देखते हैं। एक्सप्लेनेशन में देखिए, बीटा लैक्टम्स जो है वो फर्दर कई क्लासेस में डिवाइड है, Penicillin, Cephalosporins, monobactams, carbapenems and penicillinase inhibitors. अब Penicillin, Penicillin है, देखिए ये तो है हमारे पास जो ये है, ये रिंग ए है, इस रिंग का नाम है beta lactum ring, जिसे हम बोलते हैं B L beta lactam ring, B L R ring. और जो ये दूसरी रिंग है इसको ध्यान से देखिए, हमने सिर्फ ये रिंग देखनी है। सो ये रिंग है हमारी थायाजोलिडिन रिंग। अब हमारा क्वेश्चन था Cephalosporins के लिए, तो Cephalosporins में हमारी जो दूसरी रिंग है वो है डाईहाइड्रोथायाजिन रिंग। इसके लिए आपको हेटेरोसाइक्लिक Chemistry अच्छे से आनी चाहिए, सब चीजें आएगी यहाँ पे। Beta lactamase inhibitor, beta lactamase inhibitor जो beta lactamase एंजाइम को इनहिबिट करते थे, उसमें कौन सी थी, ये वाली रिंग, ऑक्साजोलिडिन रिंग। कौन सी, ऑक्साजोलिडिन रिंग। एंड कार्बापेनेम्स में पायरोलिडिन रिंग। कौन सी रिंग, पायरोलिडीन रिंग। सो ये सारी इंपॉर्टेंट रिंग्स हैं, हमें पता, इससे पक्का क्वेश्चन पूछे, एक ना एक क्वेश्चन तो पक्का आता है इसमें से हर साल GPAT में। ये सारे क्वेश्चन 2015 से लेके 2019 तक में बहुत बार पूछे गए हैं, इसलिए ये सारे previous year question paper, question paper से ही निकाले गए क्वेश्चन है। तो आप प्लीज इन्हें ध्यान से समझिए और पढ़, और इन्हें याद करके रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is ureidopenicillins. मैंने कहा था एक अच्छी सी ट्रिक आएगी यहाँ पे, तो अच्छी सी ट्रिक के लिए वही ये क्वेश्चन है। Which of the following is ureidopenicillin. Ureidopenicillin कौन सी है, हमारे पास एक्सटेंडेड स्पेक्ट्रम में आती है ये, amino penicillin, carboxy penicillin and ureidopenicillin. हमें आइडेंटिफाई करना है कि ये जो ऑप्शंस दिए हैं इनमें से कौन सी हमारी जो ड्रग है वो यूरिडोपेनिसिलिन के अंदर आती है। पाइपरासिलिन, एम्पिसिलिन, कार्बेंसिलिन और Penicillin वी। तो पॉज कीजिए और आंसर दीजिए।
एंड आंसर है पाइपेरासिलिन। सो, क्यों है पाइपेरासिलिन देखते हैं। देखिए जैसे कि हमने आपको प्रीवियस क्वेश्चन में बताई थी tricks, doctor V A, doctor V A that is for dicloxacillin, cloxacillin, ampicillin and penicillin V. Penicillin resistant, penicillinase resistance drugs, cloxacillin, oxacillin, dicloxacillin, nafcillin and methicillin. Code men. And this was the special trick for you. Extended spectrum में हमारे पास तीन ड्रग्स, तीन क्लासेस आती हैं, amino penicillin, carboxy penicillin and ureido penicillin. तो अमा, अमाइनो, तो इसको अगर हम पीछे से स्टार्ट करते हैं, पी एम, प्राइम मिनिस्टर की कार जाएगी भटिंडा टू अमृतसर। अब इसे याद कैसे करना है, prime minister P M, P for piperacillin and M for mezlocillin, mezlocillin, car, carb, carbenicillin, carboxy penicillin में सिर्फ कार्बेनिसिलिन, कार, फिर जाएगी, इससे कुछ नहीं, ये सिर्फ एक लाइन है आपको याद करने, भटिंडा, भटिंडा का बी बिकैम्पिसिलिन, अमाइनो Penicillin में bacampicillin, to Amritsar amoxicillin and ampicillin. Two से ये याद रखना है, हमारे पास दो ड्रग्स है, एम्पीसिलिन, अमोक्सिसिलिन। तो पीएम की कार जाएगी भटिंडा टू अमृतसर। अब पाइपेरासिलिन कौन सी ड्रग है हमारे पास? पाइपेरासिलिन यूरिडोपेंसिलिन है एक, और ये ज़्यादातर हमारे पास जब हमारी कोई बर्न से रिलेटेड इंजरी हो जाती है उसमें ट्रीटमेंट करने के लिए यूज़ की जाती है, और कार्बेनिसिलिन से आठ गुना ज़्यादा एक्टिव रहती है। सो एक बहुत अच्छी ड्रग है बर्न्स के दौरान यूज़ करने के लिए। सो आई होप आपको ये ट्रिक काफ़ी अच्छी लगी होगी। पीएम की कार जाएगी भटिंडा टू अमृतसर। अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ फिर से कह रहा हूँ, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, आपको बहुत सारी फ्यूचर में ऐसी Videos आने वाली है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास मैच द फॉलोइंग। ये ऐसे क्वेश्चंस बहुत बार पूछे जाते हैं, तो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने की क्या तरकीब है जिससे हमारा टाइम भी कंज्यूम हो। मैंने देखा है ज़्यादातर लोग पता है क्या करते हैं, सारे क्वेश्चंस को, सारे एक एक पॉइंट को देखेंगे, हाँ इसका ये आ गया, इसका ये आ गया। आपने कुछ नहीं, सिर्फ दो का देखना कि दो के मेरे पास सही आंसर आ गए। अगर आपको और दो के नहीं आते होंगे ना तो वो तो सही निकलेंगे ही निकलेंगे, सिर्फ दो के आने चाहिए आपके पास, या अगर एक का भी आ गया तो भी एक हद तक आपका क्वेश्चन सही हो जाता है। तो ऑप्शंस देखते हैं, match the following, syphilis, gonorrhoea, surgical prophylaxis and pseudomonas infections, ये सब हमें पता होने चाहिए। सो, इसका आंसर है B, P two Q one R four S three. अब देखते हैं क्यों है ये आंसर। सिफिलिस की treatment penicillin G, penicillin G is the drug of choice for syphilis, neuroleptic syphilis. दिमाग के आठवें ताले में बांध दीजिए इस बात को, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया। सिफिलिस क्या है? एक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड Disease है जो कि एक बैक्टीरिया जिसका नाम है ट्रिपोनिमा पैलिडियम उस, उसके थ्रू फैलती है, और ये ग्राम नेगेटिव माइक्रोब है, और इसकी जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो है penicillin G. Penicillin G is the major drug of choice for syphilis. Next है गोनोरिया। गोनोरिया क्या है? गोनोरिया भी एक तरह का एसटीडी है जो कि नाइसेरिया गोनोरे से प्रोड्यूस होता है, जो कि एक ग्राम नेगेटिव माइक्रोब है, और इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है सिफाट्राइएक्सोन। सिफाट्राइएक्सोन क्या है? सिफेलोस्पोरिन क्लास की ड्रग है और ये थर्ड जनरेशन ड्रग है। Cephalosporins में हमारे पास चार जनरेशन आ जाती है, first generation, second generation, third generation and fourth generation. तो सिफाट्राइएक्सोन हमारी सिफेलोस्पोरिन क्लास की तीसरी जनरेशन की ड्रग है।
सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस, जब कोई भी सर्जरी की जाती है, देखिए आपको पता है सर्जरी के दौरान बॉडी को कट किया जाता है, तो उसके दौरान बॉडी एक्सपोज बहुत होती है आउटर इन्वायरमेंट से। तो सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस, प्रोफाइलैक्सिस का मतलब पता होना चाहिए हमें यहाँ पे। प्रोफाइलैक्सिस का मतलब होता है प्रिवेंशन करना किसी बीमारी का लगने से पहले। तो प्रिवेंशन ड्यूरिंग सर्जरी, सर्जरी के दौरान प्रिवेंशन करने के लिए हम सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस करते हैं और उसकी ड्रग ऑफ चॉइस है सिफाजोलिन। सिफाजोलिन हमारी सिफेलोस्पोरिन क्लास की प्रोटोटाइप ड्रग है। प्रोटोटाइप ड्रग का मतलब होता है कि वो उस क्लास की सबसे पहली ड्रग है और उसी, उसी ड्रग को लेकर काफ़ी सारी उसी सेम क्लास की ड्रग्स आई है। मान लीजिए हम ये सिफ्ट्राइएक्सोन है, ये सिफाजोलिन से ही निकल के आई है। जैसे आपकी फैमिली में आप कि आपके पापा या आपके दादाजी है प्रोटोटाइप, आपके फादर है एक क्लास वन की ड्रग और आप है क्लास टू की ड्रग। आप प्लीज़ इसे ऑफेंसिव में मत लीजिएगा, बस आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो प्रोटोटाइप क्या होता है, आई होप आपको ये पता लग गया होगा। नेक्स्ट है स्यूडोमोनास इन्फेक्शन। स्यूडोमोनास एरिजिनोसा से होता है ये इन्फेक्शन। बेसिकली ये infection UTI, respiratory tract infection को कॉज करता है और इसकी ड्रग ऑफ चॉइस है सिर्फ सेफ्टाजेडिमीन। सो आई होप ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने में आपको अब दिक्कत नहीं आएगी। अब देखिए, अगर आपको पता होता कि सिफिलिस का जी Penicillin जी है पक्का है, तो अगर हम देखें तो क्वेश्चंस में देखें syphilis penicillin G P two P two P two, दो ऑप्शन, तीन ऑप्शंस में आ गया। चलो जी, अगर आपको पता होता सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस का क्या है, सर्जिकल प्रोफाइलैक्सिस का आंसर है हमारे पास सिफाजोलिन। सिफाजोलिन तो R four R four R four तो किसी में भी नहीं है, तो आपका ऑप्शन ये सही होगा। अगर आपको क्यू और एस भी नहीं पता हो गई तो उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हो। सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा cephalosporins are excreted via kidney except, ऐसी कौन सी सिफेलोस्पोरिन क्लास की ड्रग है जो कि किडनी से एक्सक्रीट आउट नहीं होती है, तो वो है cephalothin, ceftriaxone, cefoperazone, both B and C. अब देखिए इसमें आपको थोड़ा सा इन डेप्थ पढ़ाई करनी पड़ेगी ऐसे क्वेश्चंस के लिए, तो इसका आंसर है both B and C, ceftriaxone and cefoperazone. So explanation देखते हैं। सिफेलोस्पोरिन जो है वो एक beta lactam antibiotic की ड्रग है और इसका जो रिंग बी है वो है डाईहाइड्रोथायाजिन, जो कि हमने पिछले क्वेश्चन में देखा। सारी Cephalosporins हमारी किडनी में through through what active tubular secretion के थ्रू एक्सक्रीट आउट होती है, except two, except two drugs that is ceftriaxone and cefoperazone, they are secreted by bile. Bile के द्वारा सिक्रीट की जाती है ये हमारी बॉडी से। देखो कोई भी ड्रग है उसे बॉडी से बाहर तो निकालना पड़ेगा, तो मेजर ऑर्गन क्या है, किडनी है, लेकिन कई ड्रग्स किडनी के अलावा भी कई और ऑर्गन से निकाली जाती है। तो सो अब आप ये देख सकते हो कि ये जो ड्रग है सिफ्ट्राइएक्सोन, सिफ्ट्राइएक्सोन और सिफोपेराजोन, अगर तो ये किडनी के थ्रू नहीं जा रही है, ठीक है, तो ये ऐसे पेशेंट्स के लिए कारगर होगी जिनको अगर कोई इन्फेक्शन हो गया है और उनके, और उनकी कंडीशन क्या है, किडनी फेलियर वाली, कि उनकी किडनी काम नहीं करती है और हमने ऐसी ड्रग दे रहे हैं कि वो किडनी से एक्सक्रीट आउट हो तो वो नहीं हो पाएगी, उल्टा टॉक्सिसिटी करेगी। तो हम ऐसी ड्रग दे सकते हैं जो कि क्या करे, किडनी के अलावा किसी और रूट के थ्रू, जैसे बाइल के थ्रू हमारा सिक्रीट आउट हो रही है। तो ये है हमारे पास Cephalosporins और ये है इसकी डाईहाइड्रोथायाजीन रिंग।
सो आई होप ये क्वेश्चन अच्छा लगा होगा आपको। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, बार बार कह रहा हूँ लाइक जरूर कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following beta lactam antibiotics contains only beta lactam ring. ऐसी कौन सी beta lactam antibiotics है जिसमें सिर्फ एक रिंग है? तो आंसर है, क्वेश्चन है, ऑप्शन है एजिट्रियोनाम, इमिपेनाम, एम्पीसिलिन, सिफिक्सिमिन। ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अब देखिए आंसर है इसका एजिट्रियोनाम। क्यों, देखते हैं। अब हमारी, हमने क्लासेस पढ़ी तो उसमें हमारे पास एक मोनोबैक्टम आ रहा था, तो मोनोबैक्टम से ही, नाम से ही मतलब समझ लीजिए, mono means single, single bactam means B L R, B L R ring are beta lactam antibiotics in which only one ring is present, that is B L R, beta lactam ring. So only drugs of this class, ये इस क्लास की सिर्फ एक ड्रग है जो है एजिट्रियोनाम। हमें ज़्यादा याद नहीं करना, सिर्फ एक ड्रग है, इसका नाम है एजिट्रियोनाम। एजिट्रियोनाम ज़्यादातर इसकी एफिकेसी कम है और इसकी वर्सटैलिटी भी बहुत कम है, लेकिन ये उन पेशेंट्स में यूज़ की जाती है जिन्हें Penicillin से एलर्जी हो या फिर सिफेलोस्पोरिन क्लास की किसी ड्रग से, जैसे सिफिक्सिमिन हो गया, सिफेलोलॉथिन हो गया, इन ड्रग से कोई एलर्जी हो तो उस केस में हम एजिट्रियोनाम का यूज़ करते हैं। देखिए ये है हमारे पास सिर्फ एक ही beta lactam, beta lactam ring है, सिर्फ एक beta lactum ring है। सो ये है हमारी मोनोबैक्टम। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया था कौन सी ड्रग मोनोबैक्टम है, तो आंसर है आपका एजिट्रियोनाम। अब इलेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं जो कि क्वेश्चन है आप सबके लिए। Jarisch Herxheimer reaction is produced by, कौन सी ड्रग जैरिक हेक्सिमियर रिएक्शन को प्रोड्यूस करती है? ऑप्शन है cephalosporin, carbapenems, penicillin and beta lactamase inhibitor. Arjun, Bhim, Chanakya या द्रोण, आपने आंसर बताना है इनमें से कौन सा हो सकता है। सो हिंट आपको दे देते हैं, हिंट है Jarisch Herxheimer reaction is a type of hyper sensitivity reaction. अब यहाँ पे बात आ गई है हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन में, तो आपको मेरे को तो नहीं लगता कि हिंट और चाहिए होगा, I know इससे ही काफ़ी चीज़ें क्लियर आउट हो गई होगी। सो आई होप आपको ये अच्छा लगा होगा, लेकिन अभी वीडियो खत्म नहीं हुई, कहीं मत जाइएगा। हमने पिछली जो वीडियो हमारी एमसीक्यू थी वो थी टैबलेट्स पे, तो टैबलेट का एक इलेवेंथ क्वेश्चन था जो कि हमने आपके लिए छोड़ा था और कमेंट्स में हमें आए हैं आंसर्स, तो चलिए आंसर उसका देखते हैं। तो आंसर है, क्वेश्चन था सबसे पहले कि hazing occurs due to processing of tablets under high temperature. Reason था defect occurs due to use of cellulose polymer in coating, choose the correct option. तो ऑप्शंस थे अर्जुन, भीम, चाणक्य, द्रोण, आपको इनमें से एक चूज करना था, तो इनमें से आंसर सही है बोथ आर करेक्ट। क्यों है बोथ आर करेक्ट, देखते हैं। देखिए हेजिंग और ब्लूमिंग मैंने पिछली वीडियो में भी बताया था, धुंधला दिखना। तो जब हम पॉलीमर की कोटिंग करते हैं और अगर उस कोटिंग में वहां पे थोड़ा सा क्या हो रहा है, हमारा हेज हाई टेम्परेचर हो रहा है या ह्यूमिडिफिकेशन ज़्यादा हो रही है, ठीक है, अपने कार के शीशे पे आप देखिएगा पानी मार दोगे, ठीक है, थोड़ी सी फूक कर दोगे, सर्दियों में तो सब करते हैं, थोड़ी सी फूक मार दोगे वो धुंधली हो जाती है। वैसे ही यहाँ पे होता है। ये ज़्यादातर हमारी उन टैबलेट्स में दिखता है जिसमें सेलुलोज पॉलीमर का यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि सेलुलोज पॉलीमर ही फिल्म कोटिंग में यूज़ किया जाता है। और इसके दो नाम है, हेजिंग, ब्लूमिंग या और डल फिल्म इफेक्ट। इनमें से अगर कोई भी नाम आ जाए तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन भी अच्छा लगा होगा और आंसर भी आपका आया होगा। So thank you so much यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। अगर यहाँ तक आ गए हो यार तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इलेवेंथ क्वेश्चन का beta lactam antibiotics का आंसर जरूर देना कमेंट में, और हमें भी रिस्पॉन्स दीजिए कि आपको हमारी ये MCQ Videos कैसी लग रही है, और फर्दर भी बहुत सारी वीडियोस आने वाली है आपके लिए। So thank you so much.